दोस्तों, Rohit शर्मा और विराट कोहली, क्या इन दोनों को अब हम खेलने देखेंगे T twenty I world cup? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे लिए और हम जैसे फैंस के लिए, क्योंकि हम चाहते हैं विराट कोहली और Rohit शर्मा बढ़िया तरीके से खेले, बहुत अच्छा तरीके से इंडियन टीम को एक अच्छा जगह पे लेकर जाए और कम से कम एक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तो हमें गिफ्ट दे। तो मेन बात है, क्या विराट कोहली और Rohit शर्मा को हम टी ट्वेंटी और खेलने दिखेंगे भी या नहीं, ये भी थोड़ा सा ज्यादा एक बड़े क्वेश्चन अब आ रही है। देखिए, मुझे लगता है कि जरूर से अब 2024 की जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वहां पे इंडियन टीम को Rohit शर्मा और विराट कोहली को तो खिलाना चाहिए और मुझे लगता है कि ये दोनों प्लेयर खेलेंगे भी, क्योंकि Rohit शर्मा और विराट कोहली के अंदर सच की बात हम अगर कहें तो बहुत ज़्यादा खेल अभी भी बचे हैं और बहुत बढ़िया तरीके से ये दोनों ही प्लेयर काम कर सकते हैं, लेकिन उनको एक भी मैचेस नहीं दिया जा रहा। दस ही नवंबर के बाद 2022 के इंडिया वर्सेस इंग्लैंड की सेमीफाइनल में इंडिया की हार की बात एक भी मैचेस इन दोनों प्लेयर्स की नसीब नहीं हुई और एक भी टी ट्वेंटी मैच ये दोनों प्लेयर्स नहीं खेले, जिसके बड़े रीजन थे 2023 के ओडीआई वर्ल्ड कप, जिसके लिए ये लोग जो टी ट्वेंटी मैचेस थे उनको अवॉइड किए। लेकिन अब ऑस्ट्रेलिया के साथ जो सीरीज हुई, अब साउथ अफ्रीका के साथ भी जो सीरीज हुई वहां पे भी इनके नाम है नहीं और ओडीआई में भी इन दोनों के नाम नहीं है। तो अब थोड़ा सा दिक्कत आ रही है कि 2024 के जो खेल होगी, 2025 के जो चैंपियंस ट्रॉफी होगी, वहां पे क्या ये दोनों खेलेंगे? तो मुझे लगता है कि 2024 के जो खेल है वहां पे तो गारंटीड है Rohit शर्मा और विराट कोहली खेले, क्योंकि ये दोनों प्लेयर को आप बैठा के आपके जूनियर टीम्स को लेकर के आप नहीं जीत सकते, क्योंकि जूनियर टीम जरूर से अपने घर में अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, लेकिन बड़े मंच में एक अलग ढंग की खेल होती है और उसके साथ आपके जो एक्सपीरियंस बॉलर्स है उनको भी खेल में लेकर आना चाहिए। और मुझे लगता है ये अब जल्दी करना होगा, क्योंकि 24 के वर्ल्ड कप अब आने ही वाला है, ज्यादा मैच बचे नहीं है कि वर्ल्ड कप आ जाए। तो उससे पहले जो बड़े बड़े टीम्स है, जैसे साउथ अफ्रीका एक अच्छा टीम है, हम अगर ऑस्ट्रेलिया की भी बात करें तो ऑस्ट्रेलिया एक अच्छा टीम के साथ आई थी, तो अच्छा टीम के साथ अगर इंडियन टीम अपने फुल पावर से प्रैक्टिस करते तो अच्छा होता और अच्छा तरीके से गेम की जो रास है, गेम की जो खेलने की तरीका है, इसकी पता बढ़िया तरीके से पड़ता है। क्योंकि आपको भी पता है ऋतुराज गायकवाड़ और यशस्वी जायसवाल ओपनिंग नहीं भी कर सकते हैं मेन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, क्योंकि ओपनिंग तो करेंगे Rohit शर्मा शुभमन गिल या Rohit शर्मा यशस्वी जायसवाल। तो आपके पास जो कंपेरेटिव प्लेयर है उनको भी तो चेक करना चाहिए, उनकी जोड़ी को ही तो खिलाना चाहिए बड़े टीम्स के सामने, जैसे साउथ अफ्रीका हो गया, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया। क्योंकि आप अगर वेस्ट इंडीज के साथ, अफगानिस्तान के साथ टी ट्वेंटी में बड़े प्लेयर्स को खिलाओगे तो वहां पे तो आप जीतोगे ही, लेकिन आपको कोई निराश नहीं मिलेगी, आपकी कोई दिक्कत वहां पे नहीं ढूंढने को मिलेगा, तो बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसके लिए मुझे लगता है कि जरूर से बड़े बड़े टीम्स के साथ जो जो मैचेस है वहां पे बड़े बड़े प्लेयर्स को, मेन मेन प्लेयर्स को लेकर आना चाहिए और Rohit शर्मा और विराट कोहली को जरूर से जल्द से जल्द जो टी ट्वेंटी सीरीजेस है वहां पे खिलाना चाहिए। जरूर से वर्कलोड हुई है, उसके लिए आप ओडीआई में उनको बंद रखो, क्योंकि ओडीआई की खेल अभी देर है, लेकिन 2024 के जो टी ट्वेंटी I है, वहां पे अगर आपको ये दोनों प्लेयर्स को खिलाना है तो जरूर से इन दोनों को जल्दी से जल्दी लेकर आना चाहिए और मुझे लगता है कि ये दोनों प्लेयर खेलेंगे। तो इसके ऊपर आपका क्या राय है जरूर से बताना, क्या आपको भी लगता है कि इन दोनों प्लेयर को खिलाना चाहिए या ये दोनों प्लेयर खेलेंगे, या जो जूनियर टीम है, जो जूनियर टीम के साथ इंडियन टीम एक नया टीम की एक सोर्स तैयार कर रही है, उस सोर्स से ही बढ़िया तरीके से इस बार प्रहार करना चाहिए। तो जरूर से इसके ऊपर आपका राय बताना और आपका कोई भी ओपिनियन हो, आपका कोई भी क्वेश्चन हो, वो बताना, मैं बढ़िया तरीके से उसके आंसर देने की और आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। Thank you.